हाई फ्रेंद्स मैं कीद की बटी आपका स्वारत करती हूं और आज का वीडियो हम देखेंगे के हम मारा जो नया किट लॉंच हुआ है लाव नीचर की रेंज में ग्लो किट उसको हम किस तरह के से इस्तमाल करके अपनी स्किन में बहुत अच्छा ग्लो ला सकते हैं बहुत ही सिंपल स्टेप से हम अपनी रेगुलर जो हमारा हम क्लींजिंग टोनीग करते हूं उसके इलाबा हमें जो कुछ एक्स्ट्रा हमारी के दूरते हमें कहीं बाहर जाना है हमारे पास व्क्त नहीं हैं हमें पालर check अग्वे और शृयद हमें किसी गर बनाने का भी नहीं है तो हम अपने आपको किस तरीके से तुरेंट दस मिनिट में तयार कर सकते कोई भी कोकेशन के लिए ये कि इस्तेमाल करके आप अपने आप में बहुत ही अच्य लो ला सकती हो ये और किन टाइप बिस तो शीकार स्टेप्प तो एक या दो दिन पहले इसको इस्तमाल करें ताकि वो ग्लो और अच्छे से दिखें और जिस दिन भी आप इसको इस्तमाल कर रहे हो उस दिन उसके बाद आपको पूरा दिन कम से कम उस दिन आपको फेस वाउश या कोई सोब यूज नहीं करना है अपने चहरे पर किस तरीके से हम अपने आप पे बहुत अच्छा ग्लो ला सकते मगर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया यह तो जल से जल सब्सक्राइब करिए तो आई हम देखते हैं कि किस तरीके से आप घर पर बहुत ही सिंपल इजी स्टेप्स करके अपने आपने आपने एक ब्लू ला सकते हो और अगर आपने कुछ और नावाइंस पहने तो निकाल दीजिए और आपने बादों को टाइट ऐसे बांग लीजिए ताकि आपके बा सब्सक्राइब करता है नेक्स स्टेप के लिए आपकी स्किन को तयार करता है तो और इस पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगी कि यह जो इतना काफी है आपके लिए तो थोड़ा से चैने को आप घीला कर लीजिए इन देन इसको इस तरीके से डिवाइड कर लीजिए आपके चेहरे पर क्लिंजर को और नेक्स स्टार्ट करेंगे हम हमें इन चीज़ता बहुत धियान रखना है सिंपल है वो अपफर्स एंड आउपवर्ट्स आप यहां पर इस तरीके से अपने कानों तक ले जा सकते हो सर्क्यूलर मोशिन में आप पर होगे करीब आप एक मिन तक इसका मसाज दोगे हैं मैं आप इसको अपने स्किन को अच्छे नहीं तक आप आप सब जानते हो और इसमें बनाए जाते हैं मिल्ग इसमें कोई भी आटिफिशल बीड नहीं डाले जाते प्लास्टिक के ताकि हम एक्वा एनिमल्स और एक्वा प्लांस को जो बिल्कुल डेमिज ना कर सके तो इसमें भी अलमेट का क्रश है जो बहुत ही ज्यादा और यह देख सकते हो जेल बेज है यह और इसको उसी तरीके से हमें चेहरे पर डिवाइड कर देना है पांच अलग-अलग डॉट करके और यह भी हम इसके शुरुआत करेंगे हमारे नेक्स से थोड़ा सा हाथ गीला कर लेंगे हम अगें इस तरीके से आप अगें आपको कहां मदब करते हैं आपकी अनिवन स्किन है जहां अनिवन टोन है यह कित में आपको काफी ज्यादा उसमें ग्लोम फील होगा और प्लस अनिवन लेसे वह भी काफी हज तक चली जाएगी हमेरा नोज एरिया है यहां पर और यहां पर हमें ब्लैकेट्स का काफी एशु होता ब्लैकेट्स होएं जिसके और इसको ज्यादा तक तो यह स्टप में हम यहां पर अच्छे से मसाज देंगे ब्लैकेट्स काफी है अगेन हम रिपीट करेंगे सेम स्टेप्स हम इस क्रब को भी करीब एक मिनिट तक हम इसका मसाज देना है करेंगेन तक हम रिप्सक्राइब अर्च करेंगे लिए और अच्छा नियुक्त अच्छा चेहरे पिश्या अब यह थर्ड जो स्टेप्स है वह अमारा मौस्टराइजर हमारा क्रीम जो नियुक्ति रखेंग और जड़ा लाने के लिए और इवन निस लाने खेंगे लिए यहां अगेन हम स्टार्ट करेंगे हमारे लेक्ट से यह जो हमारी जॉलाइन है वहां पे से हमें अच्छे से शुरुवात करनी है अपने स्टेप्स की तो मैं आपको टर्म बेटर्म सिखा रही होगी किस तरीके से आपके इस तरीके से आप अपने कानों तक ले जाएंगे इसको यूशुड रिपीट इस फॉर मोर दें फाइफाई इच फिर यह दो फिंगर्स को यहां कानों के साइड में करिए बहुत रिलैक्स करेगा आपको फिर इन दोनों फिंगर्स को आप इस तरीके से करिए इस तरीके से से इस साइड भी इसके बाद हमारा नोस का जो पोर्शिन है यहां पर हम बहुत ही अच्छे से इसको हलके हातों से मसाज देंगे हमारी आखों की जो स्किन है वह बहुत ज़्यादा डेलिकेट होती तो हम हमेशा इस फिंगर के यहां से सिर्फ हमारा जो बोन है उसी पर हम मसाज देंगे बहुत ही हलके हातों से और यहां पर थोड़ा सा हम प्रेशर देंगे क्योंकि यह हमारी आखों की रिंकल्स जो है उसको कम करने में मदद करेगा उसके बाद हम हमारे फोर हेट पे आ जाते हैं इस इधर भी हम अपवर डायरेक्शन और आउटर इस तरीके से हम थोड़ा सा प्रेशर देते हुए हम मसाज करेंगे हमारी आइब्रोज है उसको इस तरीके से हम थोड़े से पॉइंट्स को हम प्रेशर देंगे ताकि हमें रिलाक्स फील हो अगें हम सेम चीज को रिपीट करेंगे हम यहां से शुरू करेंगे एट बनाएंगे यू विल मेक एट सो वापस से एक बार हम शुरू करेंगे हमारे नेक्स से प्रेशर बार हम औलाएंगे पूरा ही क्रीम हमारे स्किन अब्जॉर कर लिया हुटी देर तक हम साज करेंगे पांच से साथ मिनिट तक जब तक आपके इसके निग्दम से अब्जॉर ना कर ले जो लास्ट टैप है हमारा वो है हमारा मास्क अब हम 10 मिन तक इस मास्क को लगा के रखेंगे बहुत ही कम कॉंटिटी लगती है मैंने देखी इस तरह के से निकाल के रखा है हम ब्रश की प्रश कर दो लिए अपने उंगलियों से डाइक भी लगा सकते हो यह भी आप इससे अपवर्ट डिरेक्शन में ही लगाओं और यह बहुत ज़्यादा थिक लगाने की जरुवत नहीं है जैसे मैंने पहले भी बताया हमारे जो प्रडेक्स बहुत ही आखों के पास बिल्कुल ही आप नहीं लगाओगे कोई भी इसमें से स्क्रब हो या क्रीम हो उसका कोई ज़्यादा मसाज नहीं करोगे क्योंकि वो स्किन बहुत ही ज़्यादा डेलिकेट होती है हमारी यह क्रीम बेज है यह अपने आप अब्जर्व हो जाएगा आपके स्किन में यह आल स्किन टाइप किट है हमारी सो कोई भी इस्तमाल कर सकता है यह और येस नेक पे ज़रूर लगाई है अब आप 10 में तक अपना कुछ भी काम कर सकते कोई बुक पर सकते हैं और अगर आप और रिलेक्स होना चाहे तो आप अपने आखों पे यहां पे इस्तमाल कर सकते हैं रोज वाटर के आप पॉटल अगा सकते हो और ये इस्तमाल करें तो यह कोई भी इस्तमाल कर सकता है अगर अब तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल से जल सब्सक्राइब करें बैल आइकों टे क्लिक करना ना भूलेगा ताकि आपको इसी तरीके से वीडियो जो है उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहें थांक यू सो मुच पर सो मुच अफ यूर लौव स्टेए हैली स्टेए बीटिफुल